नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा। आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी को स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा July month मे hibiscus flower plant की care आप लोग कैसे करेंगे। आप लोग देख पा रहे हैं एक hibiscus flower plant, इसमें फ्लावर खिला हुआ है, बहुत ही बिगेस्ट साइज़ की है और गुच्छेदार फ्लावर है। ये देखिए, दो फ्लावर एक साथ खिला हुआ है और भी फ्लावर खिलने वाले हैं, ये देखिए। और इसमें जो बर्ड्स है, बर्ड्स की क्वांटिटी है आप लोग देख पा रहे हैं। साथ में फ्लावर प्लांट की जो हेल्थ है, ये हेल्थ काफ़ी अच्छा है, आप लोग देख पा रहे हैं। और ह्यूज क्वांटिटी में बर्ड्स है, इसमें बर्ड्स अपीयर हो रहा है। हो सकते हैं आपकी फ्लावर प्लांट की बर्ड ड्रॉप हो रहे होंगे। इस टाइम तो मेरे फ्लावर प्लांट की भी कुछ बर्ड ड्रॉप हुआ है, एकदम से क्लाइमेट चेंज होने के कारण ये बर्ड ड्रॉप हुआ है। नो प्रॉब्लम, अगर बर्ड ड्रॉप हो रहा है तो वो कंडीशन में आप एक बार आपकी फ्लावर प्लांट में Miraculan 1 M L per litre dissolve करें और स्प्रे करें ये फ्लावर प्लांट के ऊपर। आज एक बार स्प्रे करेंगे, 15 दिन बाद एक बार स्प्रे करेंगे, आपकी फ्लावर प्लांट से बर्ड ड्रॉप बंद हो जाएगा। एक बार आपको boron fertilizer 1 gram per litre water dissolve करना है और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करना है। आपकी फ्लावर प्लांट की बर्ड ड्रॉप की जो कंडीशन है वो सही हो जाएगा, बर्ड ड्रॉप नहीं होगा। अभी मैं बात करूंगा insecticide. इस टाइम ये फ्लावर प्लांट के ऊपर बहुत ज़्यादा कटरपिलर देखने को आता है और अगर कटरपिलर देखने को आए तो आप Intrepid 2 M L per litre water dissolve करें और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करें। आप अगर Profex Super यूज करना चाहे तो Profex Super का डोज कम करके, यानी कि 1 M L per litre water dissolve करके इसके ऊपर स्प्रे करेंगे, तब आपके फ्लावर प्लांट में कोई साइड इफेक्ट नहीं दिखेगा और काम भी हो जाएगा। लेकिन कंटिन्यू जो insecticide आपको देते रहना है। ये देखिए, ये जो न्यू न्यू बर्ड्स है, new new buds, new new leaf, इसको प्रोटेक्ट करना है। यहाँ पर थ्रिप्स का अटैक ना हो, इसलिए हम Confidor 1 M L per litre water dissolve करेंगे। हफ्ते में एक बार ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करेंगे। Fungicide आप कैसे देंगे? Ridomil gold आप 15 दिन अंतर से एक बार Ridomil gold 2 gram per litre water dissolve करें और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, नो प्रॉब्लम। अभी फ्लावर प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छा होगा तो आप Miraculan 15 दिन अंतर से एक बार स्प्रे करते रहेंगे, 1 M L per litre water dissolve करेंगे, ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करेंगे। लेकिन 7 दिन में एक बार, जैसे कि आज आपको स्प्रे करना है सीवीड लिक्विड fertilizer, मान लीजिए आज आप सीवीड लिक्विड fertilizer स्प्रे करेंगे, अगले 7 दिन बाद एक बार करेंगे फिर से seaweed liquid fertilizer. Seaweed liquid fertilizer में आप ले सकते हैं बायोबेटा एक्स, सागरिका या आपके पास जो भी सीविड लिक्विड फर्टिलाइज़र होगा two M L per litre water dissolve करें और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर अच्छा से स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट देखा। अगले पंद्रह दिन में दो बार देने के बाद तीसरी बार जब भी देंगे उस टाइम आपको Miraculan स्प्रे करना है। Miraculan one M L per litre water dissolve करेंगे और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करेंगे, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। अब मैं बात करूंगा फर्टिलाइज़र। ये फर्टिलाइज़र आपको देना है मीडिया में। फर्टिलाइज़र देने के लिए अभी आप कोई भी ऑर्गेनिक फीडिंग इसमें ना दें, ओनली फॉर Neem Khali एक चम्मच दे सकते हैं अगर बारिश नहीं हो रहा है। अगर बारिश हो रहा है तो नहीं देंगे। मेरा पॉट साइज़ बारह इंच है, तो बारह इंच की पॉट के लिए हमको जो फर्टिलाइज़र देना है ये देखिए, मैं N P K सत्रह नौ चौंतीस फॉर hibiscus flower plant, ये Green Garden ने डेवलप किया है। Green Garden का स्पेशल hibiscus mix fertilizer है। इनकेस अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा है, बनाने का वीडियो, तो काइंडली ऊपर आई बटन में मैंने एक लिंक प्रोवाइड कर दिया है, उस जगह पर क्लिक करें और आपको एक वीडियो देखेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने दे दिया है, जहां से देखना है आप देख लीजिएगा। और ये फर्टिलाइज़र आप तैयार करें। हफ्ते में एक बार आधा चम्मच करके दस से लेके बारह इंच पट के लिए आधा चम्मच करके हफ्ते में एक बार आपको देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना है। ये देखिए, इसके बाद भी मैं और बता दूंगा और क्या-क्या करना है। इनकेस अगर ये फर्टिलाइज़र आपके पास नहीं है या नहीं बना पा रहा है, आधा चम्मच हमने दे दिए हैं। देखिए, ये फर्टिलाइज़र Green Garden भी सेल कर देते हैं। इनकेस अगर आपको चाहिए है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में whatsapp number दिया हुआ है, वहाँ पर जाके आप कांटेक्ट करेंगे, आपको भी मिलेगा। लेकिन आप अगर नहीं बना पा रहे तो आप सत्रह नौ चौंतीस मार्केट में मिलता है, मार्केट से परचेस कर सकते हो। सोलह आठ चौबीस मार्केट से ले सकते हैं। सोलह आठ चौबीस या सत्रह नौ चौंतीस आप अगर यूज करेंगे तो आधा चम्मच और साथ में आधा चम्मच Epsom salt मिला के इसमें हमको एक साथ देना है। इनकेस अगर ये सब चीज़ नहीं है तो आप N P K तेरह जीरो पैंतालीस लीजिए, आधा चम्मच वो दे दीजिए और आधा चम्मच मैग्नीशियम सल्फेट यानी कि Epsom salt दे दीजिए, तब भी चलेगा। और साथ में एक gram S S P single super phosphate आपको मीडिया में देना है, तब आपको हो जाएगा। ये सब चीज़ कुछ भी नहीं है तो आप क्या करेंगे, N P K twenty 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 और नहीं तो उन्नीस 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 लीजिए, आधा चम्मच और पॉट में दे दीजिए। ध्यान रखिएगा आपकी पॉट की साइज़ अगर छोटे होंगे तो डोज भी कम होगा, प्लांट की साइज़ छोटे होंगे तो डोज भी कम होगा, और अगर पॉट की साइज़ बड़े होंगे तो थोड़ा सा डोज भी बढ़ा देंगे। इसी हिसाब से आपको देना है। बहुत सारे फर्टिलाइज़र हमने बताया है NPK का, आपके पास जो भी होंगे वो फर्टिलाइज़र आप काइंडली यूज करें।
मैं हमेशा सत्रह नौ चौंतीस मेरा special hibiscus mix fertilizer use करता हूँ, हमको अच्छा रिजल्ट मिलता है। आप लोग देख पा रहे हैं। और लास्ट टाइम भी मैंने बहुत सारे वीडियो आप लोगों को शेयर किए हैं, सभी वीडियो में आप लोगों ने देखा है। इसके बाद और एक चीज़ मैं बताता हूँ, अभी ये flower plant non stop flowering करते रहेंगे, ध्यान रखिएगा। तो क्या करना है हमको, मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट इसके बिल्कुल भी नहीं करना है। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट में मैं उत्कर्ष कंपनी की कम्बी टू और एम्पॉक्सिलिन कम्बी टू चिलेटेड फॉर्म में आता है, दो ग्राम पर लीटर वाटर डिजल्व करते हैं और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करते हैं, हमको अच्छा रिजल्ट मिलता है। ऐसे करके आपको भी मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट कोई भी एक लेना है, दो तीन लेने की ज़रूरत नहीं है। और आप दो ग्राम पर लीटर वाटर डिजल्व करेंगे और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर अच्छा से स्प्रे करेंगे, तब आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। रेनी सीजन में आप अगर Bone meal, Horn meal ये सब चीज़ आप अगर देंगे तो हमारे पॉट में फंगस की अटैक लग सकते हैं, हमारे फ्लावर प्लांट की रूट रॉट हो सकते हैं, इसलिए हम कोई भी ऑर्गेनिक fertilizer अभी नहीं देंगे, ध्यान रखिएगा। ये fertilizer आप हफ्ता में एक बार देंगे। बाकी जो NPK मैंने बताया है वो NPK आप अगर देंगे तो काइंडली आप पंद्रह दिन अंतर से एक बार देंगे, तब आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और अगर N P K nineteen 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 या तेरह जीरो पैंतालीस या सत्रह नौ चौंतीस मार्केट का या सोलह आठ चौबीस मार्केट का आप अगर यूज़ करेंगे, पंद्रह दिन में देंगे, एक हफ्ता में देने से ओवर fertilizer होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अभी हम वाटरिंग करेंगे। fertilizer देने के बाद हम अच्छा से पानी डाल देंगे। अभी बरसात के टाइम में आपको गुराई बिल्कुल भी नहीं करना है। ये देखिए हमने अच्छा से पानी डाल दिए हैं, ऐसे आपको भी अच्छा से पानी डाल देना है और फुल रेन में ही रखें। अभी अगर बारिश हो रहा है तो रेन वाटर बहुत ज़रूरी है, रेन में ही रखेंगे, खुला आसमान के नीचे ही रखिएगा। जैसे मैंने बताया ऐसे करके आप fertilizer दीजिए। कोई भी क्वेरी है दोस्तों कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स कीजिए, आप लोगों को पूरा कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thanks for watching.